जय हिंद साथियों, नमस्कार। मैं आर के मिश्रा engineers adda पे स्वागत करता हूं। एक बात आप लोगों से डिस्कस करनी थी, बहुत सारे लोगों की क्वेरी आ रही है जो फ्रेशर्स हैं SSC JE 2023 के लिए एज लिमिट क्राइटेरिया क्या होगी या on an average SSC JE में कितने साल के लोग एलिजिबल होते हैं डिफरेंट कैटेगरी के डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसी तरह के इन्फॉर्मेशनल वीडियोस के लिए हमारे साथ engineers adda पे बने रहिए। मैं हमेशा आप लोगों को इन्फॉर्मेशनल वीडियोस प्रोवाइड करता रहता हूँ जिससे फ्रेशर्स जितने भी हैं उनके डाउट्स क्लियर हो जाएं, सो that कि जब भी वो फॉर्म फिलिंग प्रोसेस शुरू हो तो अपने आप को एलिजिबल मान करके अपनी प्रिपरेशंस को करिएगा। तो गाइज देखिए, अभी प्रिपरेशंस करने का बेस्ट टाइम है जहां से आप अपनी प्री और मेंस दोनों कर सकते हैं। प्री मेंस को लेकर के एक मैं सेपरेट वीडियो आप लोगों को जरूर बनाऊंगा, उस वीडियो को जरूर देखिएगा। सबसे पहले मैं आप लोगों से बात करता हूं यार कि SSC JE में देखिएगा, अगर मैं बात करूं बीआरओ सेंट्रल, बीआरओ में मैक्सिमम एज लिमिट 30 साल है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप जनरल कैटेगरी में है तो मैक्सिमम 30 साल के लोग अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी में बीआरओ में 33 साल, एससी और एसटी के लोग 35 साल तक अप्लाई कर सकते हैं, मतलब बीआरओ के लिए एप्लीकेबल है। सीपीडब्ल्यूडी में 32 साल है, इसका मतलब अपनी कैटेगरी का एज रिलैक्सेशन जरूर ऐड कर लीजिएगा। तो इसीलिए मैं आप लोगों से बोल रहा था ना कि अब जैसे कि बीआरओ में आपको पता चल गया आपकी जो कैटेगरी है, जैसे आपके एससी और एसटी में 5 साल का रिलैक्सेशन है, ओबीसी में हमारा 3 साल का है, पीडब्ल्यूडी में 10 साल का है, पीडब्ल्यूडी ओबीसी में 13 साल का है। तो मतलब अपने कैटेगरी के हिसाब से उसमें ऐड कर दीजिएगा। और फिर उसके बाद सेंट्रल वाटर पावर रिसर्च में 30 साल है देखिएगा। फिर उसके बाद देखिएगा सेंट्रल वाटर कमीशन में 32 साल है। मोस्ट ऑफ द डिपार्टमेंट्स में हमारा 30 साल है जनरल कैटेगरी के लिए, बट ज्यादातर से ये ऑब्जर्वेशंस रहा है हमारा जो कि कुछ डिपार्टमेंट में 32 साल है। एक सबसे बड़ा कंफ्यूजन रहता है, मैं आप लोगों को बता दूं कि यार मिनिमम एज लिमिट कितना होना चाहिए, ये स्टूडेंट्स बार-बार पूछते हैं। तो SSC JE का फॉर्म भरने के लिए मिनिमम एज लिमिट 18 साल होना चाहिए, बट एज सच हमारा कोई परसेंटेज का क्राइटेरिया नहीं है कि कितना परसेंटेज हमारा डिप्लोमा में होना चाहिए। तो डिप्लोमा आपका पास होना चाहिए। कुछ लोग कहते हैं डिप्लोमा में हमारा बैक आया हुआ है तो क्या हम अपीयर कर सकते हैं? जी हाँ, बैक है चाहे कुछ भी, बैक आपका क्लियर होना चाहिए बिफोर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशंस, या जो भी टेंटेटिव डेट है ना, जो भी टेंटेटिव डेट होता है एज लिमिट का, वो एसएससी हमेशा एक निर्धारित करता है कि इस पर्टिकुलर, अ, मतलब कि, अ, रेफरेंस डेट के पहले आपकी डिग्री या रिजल्ट मस्ट बी आउट होना चाहिए, उसके पहले आपका आउट हो जाना चाहिए। तो ये चीज याद रखिएगा। बाकी आपको पता है कि एज लिमिट हमारा एज का रिलैक्सेशन ओबीसी के लिए, एससी और एसटी के लिए 5 साल है, ओबीसी के लिए 3, ईडब्ल्यूएस के लिए अभी एज रिलैक्सेशन का प्रावधान नहीं है, ये आपको दिमाग में रखना है। तो I think इस वीडियोस के माध्यम से हमने क्लियर करने की कोशिश की। मिनिमम एज लिमिट 18 साल है, मैक्सिमम हमारा ओबीसी के लिए बत्तीस तीन पै-, बत्तीस तीन पैंतीस मान लो, एससी और एसटी के लिए 37 साल। अब ओवरऑल समझ जाओ।
जनरल कैटेगरी के लोग मैक्सिमम हमारा 32 साल तक अप्लाई कर सकते हैं। स्पेसिफिक अगर मैं बात करूं कुछ डिपार्टमेंट्स में, जैसे कि हालांकि एसएससी का आप सेंट्रलाइज फॉर्म भरोगे, बट इन इन डिपार्टमेंट्स में आप डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन अपना करा सकते हैं 32 साल तक। यही हमारा कहने का कंसर्न था दोस्तों, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा। आप लोगों को और भी एक इंपॉर्टेंट वीडियोस लेकर के आने वाला हूं SSC JE में। तो परसेंटेज का कोई ऐसा लिमिट नहीं है, मिनिमम 18 साल है और बैक सैग है तो भी आप एप्लीकेबल हो। आपने बैक को क्लियर कर रखा है एक रेफरेंस डेट का। अक्टूबर हमारा 2023 रेफरेंस डेट होगा, उसके पहले आपका रिजल्ट आउट हो जाना है। एक सवाल होता है सर रिजल्ट हमारा मार्कशीट नहीं आया है बट मेरा प्रोविजनल सर्टिफिकेट इंटरनेट पे शो हो गया है, अक्टूबर हो जाएगा 30 अक्टूबर 2023 तक, तो जी हाँ तब भी एप्लीकेबल हो। आपका वही डेट जो होगा प्रोविजनल वाला ही मान्य हो जाएगा। डिग्री आ गया वो तो बहुत अच्छी बात है, ओरिजिनल सर्टिफिकेट आ गया वो और अच्छी बात है, लेकिन इंटरनेट पे नेट रिजल्ट आपका जिस पर्टिकुलर डेट को शो किया है, अगर सपोज करो एसएससी 2023 के लिए बोल देता है कि नहीं 1 अक्टूबर 2023 के लिए, 23 के पहले हमारा रिजल्ट आप मतलब यही हमारा क्वालिफिकेशंस का रेफरेंस डेट है, तो इसके पहले आपका इंटरनेट पर रिजल्ट भी आ जाएगा तो भी आप अप्लीकेबल हो। This is the very very important information. I think most of the लोगों के कंफ्यूजन दूर हो गए होंगे। दोस्तों वीडियो को लाइक करके आप स्किप कर सकते हैं। अब थोड़ा सा देश के उन सभी बच्चों के बारे में सोचते हैं जो सबसे ज्यादा अफोर्डेबल एजुकेशन पे बिलीव करते हैं दोस्तों। तो Engineers Adda क्वालिटी और अब तक की हिस्ट्री के सबसे बिगेस्ट जो बैच जो आज तक कहीं आया नहीं था, ना ही है ऑनलाइन की हिस्ट्री में, सिविल मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल के 2.0 बैचेस यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ। इलेक्ट्रिकल का, मैकेनिकल का, सबके बैचेस हैं प्री से लेके मेंस तक। जो आपकी रिक्वायरमेंट है ये फाउंडेशन बैचेस के बारे में मैं बता देता हूँ। वीक में 5 डेज की क्लासेस होती हैं, 4 घंटे मिनिमम क्लास चलती हैं, 600 घंटे की क्लास है जिसमें 450 आवर्स की टेक्निकल, 150 घंटे की नॉन टेक्निकल है। बहुत ही इनडेप्थ आपकी क्लासेस चलेंगी। प्रॉपर आपको क्लास में concept, MCQ questions plus test आपको करवाया जाएगा। साथ साथ में आपको हर क्लास की आपको पीडीएफ मिलेगी। वीडियो के नीचे मैंने कमेंट सेक्शन में लिंक भी प्रोवाइड करा दिया है, जाइएगा। ज्वाइन करते समय किसी मैकेनिकल का या इलेक्ट्रिकल के बैचेस 9 जनवरी से शुरू हो रहे हैं, सिविल का 2 जनवरी से अभी अभी शुरू हुआ है। Just go to the batch, मैं वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में लिंक प्रोवाइड कर देता हूं। और आप लोगों को यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज है मैं आपको बता देता हूँ। एक इंपॉर्टेंट जो मैं आपको बताऊं, जो व्यू ऑफर में जब जाओगे ना तो व्यू ऑफर में जो आपको कोड पूछेगा, व्यू ऑफर में जब आपको कोड पूछेगा, please use the code Y two zero one. जैसे ऐसे कोड तो आपको यहाँ पे भी दिया हुआ है, बहुत सारे कोड हैं, बट आप Y two zero one code use करते हैं तो माइट भी आप डायरेक्ट मुझसे कनेक्ट हो जाओगे। और सबसे बड़ी बात, लोवेस्ट प्राइस में मिलेगा। जो मैं वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में लिंक प्रोवाइड करूंगा, उससे आपको डायरेक्ट एप्लीकेशन पे जाओगे। और वाई दो सौ एक याद रखिएगा, वाई दो सौ एक याद रखिएगा, वाई दो सौ एक से क्या होगा, मैक्सिमम टू मैक्सिमम डिस्काउंट, और मुझसे आप डायरेक्ट कनेक्ट हो जाओगे। Just go. अगर आपको अभी भी कोई एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से, बैचेस से संबंधित डाउट है, आप इस पे मेल कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करता रहता हूं। तो Rahul dot Mishra at the rate Adda two four seven. Thank you, Adda247.com, बस ये हमारी मेल आईडी है। थैंक यू। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा प्लीज, है ना। Have a great day, bye bye, take care. अपना ख्याल रखिएगा। इसी तरह की वीडियोस के लिए लाइक करते रहिए। कोर्सेस ज्वाइन करना इट्स योर चॉइस। मुझे पता है कि आप लोग ज्वाइन करोगे अगर अफोर्डेबल एजुकेशन से बिलीव करते हैं। घर बैठे आपको बेस्ट क्वालिटी कंटेंट चाहिए तो आज ही बैचेस को एनरोल करो। Thank you.